नमस्कार साथियों, मैं हूं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. Durga Puja आज से प्रारंभ हो रही है। भलाई और धर्म की रक्षा के लिए, अधिकार और धर्म का पालन के लिए शारदीय नवरात्र के पावन पर्व की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग इस बात को समझने के लिए उपस्थित हुए हैं कि बिहार के सरकारी विद्यालयों में लगभग पाँच लाख चालीस हज़ार विद्यार्थियों का नामांकन रद्द हो चुका है और यह डेटा प्राथमिक कक्षा से बारहवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों का है। किन किन कक्षाओं में कितने विद्यार्थियों का नामांकन अभी तक रद्द हुआ है, यह डेटा नौ दस दो हज़ार तेईस की तिथि का है। तो इनमें किस क्लास में कितने बच्चों का नामांकन रद्द हुआ है और इस वीडियो में हम लोग यह भी समझेंगे कि नामांकन रद्द होने का क्या कारण है और इन बच्चों का नामांकन यदि विद्यालय में हुआ था तो किस वजह से हुआ था। दोनों कारण को समझते हुए इस बात को समझेंगे और शिक्षा विभाग की ओर से नामांकन रद्द होने की जो प्रक्रियाएं हैं, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के द्वारा जो पत्र जारी हुआ है तो उसमें क्या कंडीशन लगाया गया है और क्या शिक्षा विभाग की ओर से तथ्य दिया गया है, इसको भी समझेंगे। तो सबसे पहले हम लोग समझ लें कि बिहार के सरकारी विद्यालयों में लगभग अभी तक देखा जाए, यानी कि कहा जाए तो यह नौ दस दो हज़ार तेईस का डेटा है, तो लगभग पाँच लाख चालीस हज़ार विद्यार्थियों का नामांकन रद्द हुआ और इसमें से सबसे अधिक नामांकन रद्द होने की बात कही जाए तो चौथी कक्षा के विद्यार्थी सबसे अधिक है। बोर्ड पे आप स्पष्ट रूप से कक्षा और उसकी संख्या जिसका नामांकन रद्द हुआ है इसको देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसी बात को समझें, उसके बाद आगे डिटेल में चर्चा करेंगे कि यह बच्चे यानी इन बच्चे के अभिभावक विद्यालय में क्यों नामांकन कराए थे, किस वजह से, और जब सरकार की ओर से सख्ती की गई, प्रधान शिक्षक विद्यालय के जो एचएम हैं, प्रधान शिक्षक के द्वारा सख्ती बरती गई तो इन बच्चों का नामांकन रद्द हुआ है। तो पहली कक्षा में इकतीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर इतने बच्चों का नामांकन अभी तक रद्द हो चुका है। दूसरी कक्षा में उनचास हज़ार दो सौ चौदह, तीसरी कक्षा में सड़सठ हज़ार दो सौ चौरानवे और चौथी कक्षा में चौहत्तर हज़ार तीन सौ चौरानवे, पाँचवीं कक्षा में बहत्तर हज़ार आठ सौ बत्तीस, छठी कक्षा में तिरसठ हज़ार छः सौ सड़सठ, सातवीं कक्षा में साठ हज़ार तीन सौ चौवन, आठवीं कक्षा में अंठावन हज़ार पाँच सौ तिरसठ और नौवीं कक्षा में चार हज़ार नौ सौ चौंतीस, उसके बाद ग्यारहवीं कक्षा में तीन हज़ार सात सौ पैंसठ और बारहवीं कक्षा में दो हज़ार एक सौ अंठानवे। तो इस प्रकार से लगभग पाँच लाख चालीस हज़ार बच्चों का नामांकन नौ दस दो हज़ार तेईस की तिथि के डेटा के अनुसार से रद्द हो चुका है।
शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा एक पत्र जारी किया गया है और यह यानी इस पत्र का ज्ञापांक दो सौ सत्तावन ऑब्लिक सी और यह पत्र जारी होने की तिथि दो नौ दो हज़ार तेईस थी, यानी दो तारीख नौवां महीना में ही यह पत्र जारी हुई थी। इसमें उस पत्र में स्पष्ट रूप से इस बात की चर्चा की गई है और यह जानकारी सभी अभिभावकों को होना जरूरी है। खास करके अभिभावक और बच्चों के लिए यह वीडियो बनाया गया है और ज़रूर इस जानकारी को रखें, अन्यथा आपका नामांकन भी रद्द हो सकता है। तो उस पत्र में कहा गया है कि एक जुलाई 2023 से विद्यालयों में प्रतिदिन अनुश्रवण किया जा रहा है। विद्यालयों में बच्चों की उपस्थिति 50 प्रतिशत से कम पाई जा रही थी। इस वजह से शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आदरणीय के के पाठक के द्वारा यह पत्र निकाला गया। बच्चों की उपस्थिति जब अनुश्रवण किया जाने लगा तो 1 जुलाई 2023 से बच्चों की उपस्थिति 50 प्रतिशत के लगभग होने लगी। लेकिन बहुत सारे ऐसे विद्यालय थे जहां बच्चों की उपस्थिति 50 प्रतिशत से कम थी और वैसे विद्यालयों की संख्या कुल मिलाकर के देखा जाए बिहार में तो 10 प्रतिशत कही गई थी। तो इसमें तथ्य दिया गया शिक्षा विभाग की ओर से कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो दोहरी प्रविष्टि वाले हैं। दोहरी प्रविष्टि कहने का अर्थ हो गया कि वह बच्चे सरकारी विद्यालय में नामांकन करा चुके हैं लेकिन निजी विद्यालय में पढ़ने के लिए जा रहे हैं। वह बच्चे बीच-बीच में विद्यालय आते हैं अपना नाम को बचाने के लिए, नाम रद्द ना हो, नाम ना कटे, ऐसी स्थिति में वह बच्चे बीच-बीच में विद्यालय आते रहते हैं। उसके बाद यह तो तथ्य हो गया और इसमें दो महत्वपूर्ण तथ्य इस प्रकार से हम लोग ऐड कर सकते हैं कि उन बच्चों का एम रहता है, उनके उन बच्चों के अभिभावकों का यह ध्येय रहता है, उद्देश्य रहता है कि विद्यालय में जो डीबीटी के माध्यम से अलग-अलग तौर तरीके से जो राशि मिलती है, छात्रवृत्ति हो या तो फिर पोशाक की राशि हो या तो इसके साथ-साथ अन्य राशियाँ जो मिल रही है, तो उसको प्राप्त करने के लिए उनके अभिभावक और उन बच्चों का नामांकन उस विद्यालय में हो जाता है। इसके बाद एक दूसरा तथ्य इस प्रकार से हम लोग समझ लें, हालांकि उस पत्र में इसकी चर्चा नहीं है, लेकिन मेरे दृष्टिकोण से हमारी जो सोच बता रही है उस अनुसार से कुछ अभिभावक ऐसे हैं जो सरकारी विद्यालयों में अपने बच्चों का नामांकन करा लिए हैं। यदि वन टू फाइव क्लास का विद्यालय हो तो वहाँ पे सिर्फ सर्टिफिकेट के लिए कि पाँचवा का सर्टिफिकेट हमें वहाँ से प्राप्त हो जाएगा, उसके बाद फिर छठी क्लास में हम उन बच्चे का एडमिशन करा लेंगे।
उन अभिभावकों से मिली जानकारी के आधार पर जब उनको कहा गया, पूछा गया कि क्या आप डीबीटी के लिए नामांकन करवाए हैं, तो उनका स्पष्ट जवाब था कि हमें मिले या ना मिले, हमें सर्टिफिकेट चाहिए। लेकिन ऐसी स्थिति में जो विद्यालय की उपस्थिति है वह घट जाती है। तो स्पष्ट निर्देश था उन अभिभावकों के लिए, उन बच्चों के लिए शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आदरणीय के के पाठक का कि यदि वह बच्चे विद्यालय में लगातार तीन दिन तक उपस्थित नहीं होते हैं तो उस विद्यालय के जो प्रधान शिक्षक हैं उसके द्वारा अभिभावक को संदेश भेजा जाएगा। और इसके बाद यदि वह कंटिन्यू पंद्रह दिनों तक विद्यालय से अनुपस्थित पाए जाते हैं तो यह अधिकार उस विद्यालय के प्रधान शिक्षक को दिया जाता है कि उसका नामांकन रद्द किया जाए। तो इस प्रकार से अभी तक देखा जाए, यानी कि नौ दस दो हज़ार तेईस का यह डेटा है, तो कुल मिलाकर के पाँच लाख चालीस हज़ार विद्यार्थियों का नामांकन रद्द हो चुका है। इसमें अधिकतर यानी कि अधिक संख्या में चौथी कक्षा के विद्यार्थी हैं चौहत्तर हज़ार तीन सौ चौरानवे, इसमें ही अधिक नामांकन रद्द हुआ है। इसके बाद डीबीटी के मामले में शिक्षा विभाग की ओर से बताया गया उसी पत्र में कि इस तरह से यदि 10 प्रतिशत बच्चे का नामांकन रद्द होता है तो वैसी स्थिति में लगभग बिहार सरकार को यानी शिक्षा विभाग को तीन सौ करोड़ रुपये की बचत होती है। प्रत्येक वर्ष सरकारी विद्यालयों में लगभग तीन हज़ार करोड़ रुपये इन बच्चों पे खर्च किया जाता है, जिसमें डीबीटी के माध्यम से अलग-अलग प्रकार की राशियां उपलब्ध होती है। तो 10 प्रतिशत भी उन उन बच्चों में से 10 प्रतिशत का नामांकन यदि रद्द हो जाता है तो 300 करोड़ रुपये की जो राशि प्राप्त होती है वह डायरेक्ट बिहार सरकार को बचत हो जाती है। तो इस प्रकार से हम लोग इस वीडियो के माध्यम से इसी बात को समझने के लिए उपस्थित हुए थे और अभिभावकों और बच्चों के लिए एक मेरा संदेश रहेगा कि जो बच्चे सरकारी विद्यालय में नामांकित हैं तो वह निश्चित रूप से अब सरकारी विद्यालय में ही पढ़ने के लिए, पठन पाठन के लिए आना प्रारंभ कर दें, अन्यथा की स्थिति में प्रधान शिक्षक विवश होकर के आपका नामांकन रद्द कर सकते हैं। बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, good bye.